Good morning friend. Class tenth science का सिलेबस आज हम आप लोगों को बताएंगे। जो आपके एग्जाम में आएगा वही आप लोग पढ़िएगा। CHEMISTRY तो हम आप लोगों को पढ़ा दिए हैं, मैथ का भी CHEMISTRY हम जो इम्पोर्टेंट है वो भी आपको बता दिए हैं और CHEMISTRY का सिलेबस भी कंप्लीट है क्लास टेंथ वालों का। ओके, मैथ है, मैथ जो है, मैथ का जो बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और जैसा कि सीबीएसई बोर्ड में बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप किया गया है, वो सारे क्वेश्चन हम आपको वीडियो में बता चुके हैं। आप हमारे चैनल पे जा कर के देखिए, चैनल यही है हमारा Shipra Mishra, और प्लेलिस्ट हम बनाए हैं उसमें जाकर देखेंगे। मैथ का बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और न्यू सिलेबस का न्यू टॉपिक से वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन जो कि मैथ में इस बार बहुत ही ज़्यादा चांस है आने का, वो भी क्वेश्चन हम आपको बताए हैं। उस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही एग्जाम में पूछा जा रहा है, ठीक है। और इस बार तो पूरा सिलेबस ही चेंज हो गया है। हमें आपसे यही उम्मीद है आप लोग कहीं से भी पढ़िए बट अच्छे नंबर्स लेके आओ। ओके, अब हम लोग आपको सिलेबस के बारे में बताएंगे। देखो चैप्टर फर्स्ट, ये जो अभी हम आपको बता रहे हैं chapter first, chapter second, chapter five और चैप्टर सिक्स, ये सब जो क्वेश्चन है और जो टॉपिक है, इस टॉपिक से देखो चैप्टर फर्स्ट क्या है, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। ये जो है आपके एग्जाम में हर एक टॉपिक यहाँ से पूछा जाएगा, कहीं से भी ऐसा नहीं है कि नहीं पूछा जाएगा। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो कि हम आप लोगों को पढ़ा चुके हैं। Chapter second acid base and salt, ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। हम आपको एक एक टॉपिक अलग अलग वीडियो बना के आप लोगों को सेंड किए हैं, वहां पर जाके आप लोग देख लीजिएगा। Chapter five periodic classification of elements, ये भी हम आपको पढ़ा चुके हैं, ठीक है। Chapter six life process, life process ये बायो का चैप्टर है, ये भी इम्पोर्टेंट है। इसमें से भी कोई ऐसा टॉपिक नहीं है जो डिलीट कर दिया गया है, सारे टॉपिक इसमें से इम्पोर्टेंट है और सब एग्जाम में आने का चांस है।
Chapter eight, how do organism reproduction, ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, बायो का है। इसमें से भी कई, हर एक टॉपिक से एग्जाम में पूछा जाने का चांस है। कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है जो डिलीट कर दिया गया है। ये जितने भी टॉपिक हैं सब इम्पोर्टेंट है और सारे से क्वेश्चन पूछने का चांस है। चैप्टर ट्वेल्व इलेक्ट्रिसिटी, ये फिजिक्स का चैप्टर है, ये भी कहीं से भी इसमें से डिलीट नहीं किया गया है, ठीक है। Chapter thirteen magnetic effect of electric current, इसमें से भी कोई टॉपिक ऐसा नहीं है जो कि डिलीट किया गया है, सब इम्पोर्टेंट टॉपिक है और सब एग्जाम में आने के चांस है। Chapter sixteen management of nature source, ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, कहीं से भी इसमें काटा नहीं गया है, सारा एग्जाम में आने का चांस है, हर एक टॉपिक से एग्जाम में आने के चांस है। तो अभी तक हम आपको जितना भी चैप्टर का नाम बताए हैं, ठीक है, इसमें से आपका कोई भी टॉपिक जो है वो डिलीट पोर्शन में नहीं आया है। ओके, अब हम लोग जो आपको बताएंगे वो डिलीटेड पोर्शन है, उसमें से कुछ डिलीट किया गया है और कुछ एग्जाम में आने का चांस है। Chapter four bonding in carbon the covalent bond. देखो कार्बन एंड कंपाउंड इस चैप्टर का नाम है और ये सब जो है ये टॉपिक है versatile natures of carbon homologous series. इस चैप्टर फोर से बस तीन ही टॉपिक पूछा जाएगा। हम ये भी बहुत ही अच्छे से आपको वीडियो बना के दिए हैं जो कि जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक ये इम्पोर्टेंट है, इसका एग्जाम्पल, डिफिनीशन और इसके बारे में फुल एक्सप्लेनेशन से हम आपको वीडियो बनाकर दिए हैं। सब प्लेलिस्ट में है, आप लोग जाकर वहां से देखिए और सब फ्री में है। ये जो चैप्टर सेवन है इसमें बस क्या इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो हम आपको बताएंगे। देखो ह्यूमंस ब्रेन, इसमें ह्यूमन ब्रेन आप लोग डिफिनीशन पढ़िएगा और जो फिगर एनसीईआरटी में बना है उसको आप लोग देख के जाइएगा, क्योंकि उस फिगर आपको बना के दे देगा और नाम भी पूछ सकता है या तो फिगर ही बनाने के लिए दे सकता है। Okay, chapter nine, chapter nine जो है वो कहाँ तक आएगा? देखो सेक्स डिटर्मिनेशन, ये आपके एग्जाम में यहाँ तक जो टॉपिक है शुरू से लेकर लास्ट तक सेक्स डिटर्मिनेंट टॉपिक तक आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। ये जो इवोल्यूशन है ये आपके एग्जाम में यहाँ से जो टॉपिक स्टार्ट है इवोल्यूशन से, वो वहाँ से उस टॉपिक से आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, ठीक है, कोविड नाइन्टीन की वजह से। अब देखो चैप्टर टेन, चैप्टर टेन जो है लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, ये जो है ये सब इम्पोर्टेंट है, ये एग्जाम में आएगा पूरा। अब देखो chapter eleven, the human eyes and the colourful words, ये जो है इसमें जो है पावर ऑफ एकोमोडेशन जो है चैप्टर इलेवन में यही जो टॉपिक है यहीं तक आपके आएगा, शुरू से लेकर यहाँ तक इस टॉपिक तक पावर ऑफ एकोमोडेशन तक ही आपके एग्जाम में आएगा। और ये जो defect of vision and this correction है ये आपके एग्जाम में यहाँ से जितने भी टॉपिक है और ये भी आपके एग्जाम में नहीं आएगा। Chapter thirteen magnetic effect of electric current, इसमें जो है पूरा टॉपिक आएगा, बस ये जो इलेक्ट्रिक जनरेटर है और डेमोस्ट्रिक इलेक्ट्रिक सर्किट है ये दोनों आपके एग्जाम में नहीं आएगा। यहाँ से जो जितनी भी टॉपिक स्टार्ट है वो आपके एग्जाम में नहीं आएगा। और चैप्टर फोर्टीन है source of source of energy, ये आपके एग्जाम में आने का चांस है, बट ये जो conventions source of energy and fossil fuel है ये आपके एग्जाम में बिल्कुल नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से आपका सिलेबस बहुत ही छोटा कर दिया गया है। ओके, हमारे चैनल का नाम Shipra Mishra है। आप इस पर जा कर के बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैथ का दिया गया है और कुछ वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन दिया गया है, वो भी आप लोग सॉल्व करिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है और एग्जाम में कई बार वैसा क्वेश्चन पूछा गया है और आने का भी चांस रहता है, ठीक है। ओके, बाय बाय। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो CHEMISTRY, फिजिक्स, मैथ से तो आप कमेंट करके बता दीजिएगा।